नमस्ते, जय हिंद। नाउ हाल ही में दिबांग मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट को Govt of India ने approval दे दिया है। अरुणाचल प्रदेश में India-China Border के पास लोअर दिबांग वैली में Dibangriver में बनने जा रहा है भारत का सबसे largest ever hydro power project. इस प्रोजेक्ट को national hydro electric power corporation यानी एनएचपीसी के द्वारा डेवलप किया जाएगा। नाउ इस 2880 मेगावाट की कैपेसिटी वाले Dibang hydropower project की टोटल कॉस्ट 319 बिलियन रुपीस है और इस प्रोजेक्ट को पूरा बनने में अप्रॉक्सीमेटली 9 साल का समय लगने वाला है। और इन 9 सालों में यहाँ पर एक 278 metre high concrete gravity dam और बहुत सारे horse shoe shaped head race tunnels, horse shoe shaped tail race tunnels और एक अंडरग्राउंड पावर हाउस बिल्ड किया जाएगा। और कंप्लीट होने के बाद ये प्रोजेक्ट 2880 मेगावाट का हाइड्रो पावर जनरेट कर पाएगा। इसके साथ मैं एक और चीज़ ऐड कर दूं कि जब ये प्रोजेक्ट पूरा हो जाएगा तब 278 मीटर ऊंचा ये डैम भारत का सबसे टॉलेस्ट डैम बन जाएगा। नाउ देखिए, जैसा कि इस प्रोजेक्ट का नाम है Dibang मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट, अब यहाँ पर इस मल्टीपर्पज़ शब्द का मतलब क्या बनता है। देखिए, वैसे तो इस प्रोजेक्ट का पर्पस फ्लड कंट्रोल और वाटर स्टोरेज बताया जा रहा है, लेकिन इस प्रोजेक्ट को पूरा होने के बाद इस डैम से पूरे NortheastIndia को और भी बहुत फ़ायदा होगा, क्योंकि देखिए ये प्रोजेक्ट India और चाइना के LAC Border के सिर्फ 30 किलोमीटर दूर एक सेंसिटिव पॉइंट पे बनने जा रहा है और in terms of border security, water security, hydro power potentiality और स्ट्रेटेजिक पोटेंशियलिटी दिबांग वैली बहुत सही जगह है to check China near the India-China border, क्योंकि इस hydropower project से हम चाइना के hydro weapon strategy को काउंटर कर सकते हैं। क्योंकि देखिए, चाइना अपने hydro weapon strategy में अपने हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स को एज ए स्ट्रैटेजिक टूल इस्तेमाल करता है अपने पड़ोसी देशों पर दबाव डालने के लिए। क्योंकि देखिए, चाइना ने तिब्बत से ओरिजिनेट होने वाली नदियों में बड़े पैमाने पर hydropower projects बना रखे हैं जो India और साउथ ईस्ट एशियन जैसे पड़ोसी देशों में बहते हैं। देखिए, चाइना की hydro weapon strategy शुरू होती है तिब्बत की स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस से। देखिए, तिब्बत दुनिया का सबसे लार्जेस्ट और हाईएस्ट प्लेट्यू है और तिब्बत के ग्लेशियर से दुनिया की कई बड़ी नदियों का उद्गम होता है।
जैसे Indus, Brahmaputra, Yangtze, Mekong, Irrawaddy, Salween, Yellow River और आगे चलकर ये India और बांग्लादेश समेत बाकी सभी साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज जैसे म्यांमार, थाईलैंड, लाओस, कैम्बोडिया और वियतनाम जैसे देशों में बहती है और अराउंड थ्री बिलियन लोगों की लाइफलाइन बन जाती है। तिब्बत प्लेट्यू सदियों से इस पूरे रीजन की लाइफ को सस्टेन करती आई है। नाउ देखिए 1951 में जब चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी ने तिब्बत को कब्जा लिया था, तभी से तिब्बत से पड़ोसी देशों में बहने वाली नदियों पर पूरा कंट्रोल चाइना के पास है। चाइना सालों से लगातार इस पूरे तिब्बतन प्लेट्यू में डैम पे डैम बनाता गया है, जिससे ये सालों से डाउनस्ट्रीम में बहने वाली नदियों पर जो आगे चलकर India में ब्रह्मपुत्रा और बांग्लादेश में जमुना के नाम से जानी जाती है, इनको कंट्रोल करता आया है। स्टैटिस्टिक्स के मुताबिक चाइना ने इस पूरे रीजन में जितने भी इंपॉर्टेंट वाटरवेज हैं, इनमें ऑलमोस्ट 87,000 डैम्स का कंस्ट्रक्शन किया है। चाइना की इस कॉन्स्पिरेसी को डैम कॉन्स्पिरेसी भी कहा जाता है। इसके साथ इंडस्ट्रियलाइजेशन और डेवलपमेंट नीड्स को पूरा करने और 2060 तक जीरो कार्बन इमिशंस के टारगेट को पूरा करने के लिए चाइना अपने हाइड्रो पावर रिसोर्सेज को ताबड़तोड़ तरीके से एक्सप्लॉइट कर रहा है। Surprisingly, China has built more than 87,000 dams in the last several decades. The question arises, why did China build such a large number of dams? Usually, dams are built to control floods, use water for irrigation, generate electricity and store water. But China's intention lies somewhere else. देखिए, चाइना पानी को एज ए वेपन यूज करना चाहता है। अभी आप देखो, डैम कंस्ट्रक्शन के मामले में चाइना ने पूरी दुनिया को पीछे छोड़ दिया है। अभी 8-10 सालों के अंदर अंदर चाइना ने अपने लार्जेस्ट रिवर यांगसे और उसकी ट्रिब्यूटरीज के ऊपर 100 से भी ज़्यादा डैम्स बना डाले। दूसरा आप देखो, चाइना ने मेकोंग रिवर में, which is the seventh major river in Asia, 11 से भी ज़्यादा डैम्स बना डाले और ये रिवर चाइना के साउथ वेस्टर्न साइड से बहती हुई आगे चलकर म्यांमार, लाओस, थाईलैंड, कैम्बोडिया और वियतनाम में जाती है। नाउ यहाँ पर आप गहराई से समझो, मेकोंग नदी और इसकी सहायक नदियाँ साउथ ईस्ट एशिया में 60 मिलियन से भी ज़्यादा लोगों की लाइफलाइन है।
चाइना ने इन डैम्स का कंस्ट्रक्शन मेकोंग नदी के पानी को कंट्रोल करने के लिए किया है ताकि ये अपने डैम से इन लोगों के भाग्य का फैसला कर सके और जब मन चाहे पानी के फ्लो को ब्लॉक या रिलीज कर सके। China blocks the water flow of rivers and releases that at its own will. China is now empowered enough to cause floods in its neighboring countries, besides creating a drought. China is able to do so because of its geographical location. There are many such rivers that originate in China and flow through 18 countries. There is no other country in the world from where rivers flow to 18 countries. China has taken advantage of this situation and got built massive dams to control the river waters. Now देखिए, जैसा कि 1951 के बाद से पूरे तिब्बत का जियोग्राफिकल रीजन चाइना के कंट्रोल में आता है, तो यहाँ से ओरिजिनेट होने वाली सारी नदियाँ एक तरह से चाइनीज़ कंट्रोल्ड रीजन से ओरिजिनेट होती है। नाउ इसी वजह से चाइना को इस रीजन की अपर मोस्ट रिपेरियन कंट्री भी कहा जाता है। और जैसा कि चाइना से ओरिजिनेट होने वाली सारी नदियाँ चाइना से निकलते हुए आगे जाकर नीचे की तरफ से 18 देशों से होकर बहती है, तो इन 18 देशों को कहा जाता है लोअर रिपेरियन कंट्रीज। नाउ ये सभी लोअर रिपेरियन कंट्रीज के लिए चिंता की बात है कि जिस तरह से चाइना में डैम्स का कंस्ट्रक्शन थमने का नाम नहीं ले रहा है, जिसको कई बार चाइना का डैम रश भी कहा जाता है, ये एशिया के वाटर फ्यूचर के लिए एक बहुत बड़ा थ्रेट है, क्योंकि इन डैम्स के ज़रिए चाइना कभी भी इन डैम्स के टैप को ऑन या ऑफ कर सकता है। यानी कि चाइना चाहे तो इन डैम से निकलने वाली वाटर फ्लो को ब्लॉक करके लोअर रिपेरियन कंट्रीज में सूखा ला सकता है, जिसे हम आर्टिफिशियल ड्रॉट भी कहते हैं, या फिर डैम के फ्लड गेट्स को ओपन करके बाढ़ भी ला सकता है, जिसके बाद जो तबाही मचेगी उसकी कोई सीमा नहीं। Now it is a big concern for the lower riparian countries, क्योंकि इससे इनके ह्यूमन कंजम्पशन, इरिगेशन, एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रीज को बुरी तरह से क्षति पहुंचेगी। नाउ देखिए, चाइना क्राइसिस मैन्युफैक्चरिंग में ना नंबर 1 पोजीशन पर है और अपने इस वाटर पावर से कभी भी और कहीं भी क्राइसिस ला सकता है और कर सकता है क्या, करके दिखा भी दिया। आपको अगर शायद याद हो तो 2017 में अचानक से ब्रह्मपुत्र रिवर का पानी ब्लैक और मडी हो गया था। यहाँ पर आप ये आर्टिकल देख सकते हो, black Brahmaputra as river turns muddy, Assam leader blames China.
आईआईटी गुवाहाटी की एक रिपोर्ट ने यह खुलासा किया था कि ब्लैक वाटर में उनको भारी मात्रा में आयरन और लीड कंटेंट मिला था। माइटी ब्रह्मपुत्र रिवर को आसाम की लाइफलाइन माना जाता है। इस तबाही से ब्रह्मपुत्र वैली सिविलाइजेशन को बहुत क्षति पहुंची थी, स्पेशली एक्वाटिक लाइफ को। आयरन और लीड के फैलने से बहुत सारी मछलियां भी मर गई थी। चाइना ने कहा था कि ये अर्थक्वेक की वजह से हुआ है, लेकिन छानबीन करने के बाद ये मालूम चला कि चाइना ब्रह्मपुत्र के अपस्ट्रीम में 1000 किलोमीटर का टनल बना रहा है। There is an abnormal change of water in Brahmaputra during the last one month and poisonous, muddy, turbid water is flowing in this river. As a result, a lot of wild animals, aquatic life and fish died. This catastrophe has jeopardized Brahmaputra Valley civilization, Mr. Bora told the Rajya Sabha on Tuesday. Mr. Bora blamed the muddy, poisonous water on what he said was China's 1000 kilometer tunnel being built upstream. और अगर मैं आपको इसका एक और एग्जाम्पल दूं तो देखिए 2020 में थाईलैंड में एक भयंकर ड्राउट हुआ था। वजह यह थी कि चाइना ने मेकोंग रिवर का पानी रोक दिया था, जिसके कारण थाईलैंड ने 40 साल के सबसे बड़े सूखे का सामना किया। थाईलैंड, जो दुनिया में सबसे ज़्यादा चीनी निर्यात करता है, अपने चीनी उत्पादन में 9 साल के लोएस्ट लेवल पर पहुंच गया था। थाईलैंड के सूखे का असर वियतनाम, लाओस और कैम्बोडिया के चावल उत्पादन पर भी पहुंचा। For 3 decades, China has been building dams on the upper basin of the Mekong River, worrying countries downstream that China could one day turn off the tap. For 5 months in 2019, China's dams held back so much water that they entirely prevented the annual monsoon-driven rise in river level at Chiang Saen, Thailand. This has not happened since modern records have been kept. Now आप समझ सकते हो कि Dibang मल्टीपर्पस project India की वाटर सिक्योरिटी के लिए कितना महत्वपूर्ण है। इस मल्टीपर्पस प्रोजेक्ट के साथ-साथ भारत सरकार India China LAC border के साथ एडजॉइंट हमारे जो 4 बॉर्डर स्टेट्स हैं उनमें वाइब्रेंट विलेजेस प्रोग्राम चला रही है, जिसमें टोटल 19 डिस्ट्रिक्ट्स के 2966 बॉर्डर विलेजेस को 2026 तक अपग्रेड किया जाएगा, जिसमें टूरिज्म, स्किल डेवलपमेंट, एंटरप्रेन्योरशिप जैसे सेक्टर्स को बूस्ट किया जाएगा। इसके साथ all weather road connectivity, drinking water, 24/7 electricity, solar and wind energy और मोबाइल एंड इंटरनेट कनेक्टिविटी पर ज़्यादा अटेंशन दिया जाएगा। 4,800 करोड़ रुपए का ये प्रोग्राम बॉर्डर स्टेट्स के इंफ्रास्ट्रक्चर को और भी डेवलप करेगा, जिससे हमारे आईटीबीपी के जवान India China LAC border पर चाइना के एक्टिविटीज़ पर और भी कड़ी निगरानी रख पाएंगे। The government plans to develop 2,966 villages in border states adjoining China. A new 4.1 kilometer Shinkula tunnel connecting Himachal Pradesh to Ladakh for providing all weather connectivity for troops movement and 1800 crore rupees towards raising new battalions for Indo-Tibetan Border Police ITBP that is responsible for protecting India's borders with China. Now इस प्रोजेक्ट को लेकर बहुत सारे एनवायरमेंटल इश्यूज भी हैं। अरुणाचल प्रदेश में आए दिन हैवी रेनफॉल की वजह से लैंडस्लाइड्स होती रहती हैं। यहाँ पर क्लाइमेट चेंज का रिस्क हमेशा रहता है। ऐसे में एनवायरमेंटल सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए ये प्रोजेक्ट जितनी जल्दी कंप्लीट हो जाए उतना अच्छा है। वेल, इस दिबांग मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट को लेकर आप क्या सोचते हो, कमेंट सेक्शन में अपने ओपिनियंस लिखिए। I wish you all a very good health. जय हिंद।